क्या इस बार सजेगी मुम्ब्रा में bakra mandi? क्या शासन प्रशासन मंडी लगाने की अनुमति देगी या फिर बढ़ सकता है लॉकडाउन?
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. अभी लॉकडाउन चल रहा है, ऐसे में ईद उल अज़हा यानी बकरीद का त्यौहार करीब है। 31 जुलाई से 1 अगस्त तक बकरीद का त्यौहार मनाया जाएगा। ये त्यौहार बड़ी ही धूमधाम से हर वर्ष मनाया जाता है, मगर इस वर्ष सबसे बड़ी समस्या ये खड़ी हो गई है कि इस बार bakra mandi लगेगी या नहीं, क्योंकि 19 जुलाई तक लॉकडाउन है और ऐसे में सिर्फ बकरीद के 10 से 11 दिन बच रहे हैं। तो क्या शासन प्रशासन इन 10 से 11 दिनों में bakra mandi लगाने की अनुमति देगी या फिर कहीं लॉकडाउन का समय ही ना बढ़ जाए, कुछ कहा भी नहीं जा सकता। आपको बता दें कि हर साल मुम्ब्रा में बकरीद के 20 से 25 दिन पहले ही बकरा मंडियां सज जाती थीं, मगर इस बार कोरोना महामारी के वजह से रमज़ान की रौनक और ईद के सेवइयों की मिठास फीकी पड़ गई थी। इस बार इसी तरह से बकरीद भी नज़दीक है। जो व्यापारी मंडियों में जो बकरों को बेचते हैं, दरअसल वो भी काफ़ी परेशान हैं कि क्या इस बार मंडी लगेगी या नहीं। बात करें अगर मुम्ब्रा की, तो मुम्ब्रा में ही लगने वाले बकरी मंडियों की, तो मुम्ब्रा में ही राजस्थान, मध्य प्रदेश, रत्नागिरी, नासिक ऐसे कई जगहों से व्यापारी बकरा लेकर मुम्ब्रा शहर में बेचने आते थे, मगर अभी तक bakra mandi लगने का कोई निर्देश जारी नहीं हुआ है। मनपा और मुम्ब्रा पुलिस की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार 19 जुलाई तक तो लॉकडाउन ही है, उसके बाद 10 से 11 दिन जो बचे हैं उसमें bakra mandi लगाने की अनुमति पर अभी तक कोई विचार नहीं किया गया है। और मनपा के तरफ से मिली जानकारी में बताया गया है कि bakra mandi लगाने को लेकर 2 से 3 दिन में वरिष्ठों के साथ बैठक होगी और उसी बैठक में तय होगा कि bakra mandi लगेगी या नहीं। वही bakra mandi लगाने वालों में भी काफ़ी शासन प्रशासन से उम्मीद है कि उन्हें शासन प्रशासन bakra mandi लगाने की अनुमति 19 जुलाई के बाद जो बचे हुए 10 से 11 दिन हैं उनमें अनुमति देगी। मगर शासन प्रशासन वाकई में इस बकरीद में bakra mandi लगाने की इजाज़त देती है या नहीं, इस खबर पर हमारी नज़र बनी रहेगी कि क्या शासन प्रशासन मुम्ब्रा शहर में bakra mandi लगाने की अनुमति देगी या नहीं देगी। हम आपको फिर इसके बारे में जानकारी देंगे। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.